श्रीमान् वेङ्कटनाथार्यः कवितार्किककेसरी वेदान्ताचार्यवर्यो मे सन्निधत्तां सदा हृदि। आज इक्कीसवां श्लोक हम श्री सूक्त श्री अर्थात श्री स्तुति में देखने वाले हैं और वेदांत देशिक से रचित इस स्तोत्र ग्रंथ में एक एक श्लोक भी हमें संस्कृत को समझने के लिए भी बहुत ही उत्साहवर्धक बनते जा रहा है। ऐसे श्रृंखला में ये श्लोक और भी बहुत ही संस्कृत सीखने वालों को रुचिप्रद है, क्योंकि एक ही विशेष्य है, बाकी सब विशेषण है। ऐसे श्लोकों में हम लोगों की व्युत्पत्ति अर्थात अर्थावगमन की शक्ति बढ़ती है। ऐसा एक श्लोक अद्भुत श्लोक है, उस दृष्टिकोण से देख ली देखिए तो और सबके लिए वो ज़रूर लाभदायी बनेगा। सानुप्रास प्रकटितदयैः सान्द्रवात्सल्यदिग्धैः अम्बस्निग्धैरमृतलहरीलब्धसब्रह्मचर्यैः घर्मे तापत्रयविरचिते गाढतप्तं क्षणं माम् आकिञ्चन्यग्लपितमनघैरार्द्रयेथाः कटाक्षैः। सानुप्रासप्रकटितदयैः सान्द्रवात्सल्यदिग्धैः अम्ब स्निग्धैः अमृतलहरीलब्धसब्रह्मचर्यैः घर्मे तापत्रयविरचिते गाढतप्तं क्षणं माम् आकिञ्चिन्यग्लपितम् अनघैः आर्द्रयेथाः कटाक्षैः। यहाँ तृतीया विभक्ति बहुवचन में कटाक्षैः ऐसा शब्द है। उसी विभक्ति में उसी बहुवचन में कौन कौन सा शब्द है देखेंगे तो सानुप्रास प्रकटितदयैः कटाक्षैः में क्या विशेषण है, सांद्रवात्सल्य दिग्धैः कटाक्षैः, स्निग्धैः कटाक्षैः, अमृतलहरीलब्ध सब्रह्मचर्यैः कटाक्षैः, आकिंचन अनघैः कटाक्षैः, इतने इतने शब्द वहाँ कटाक्षैः के लिए विशेषणभूत हैं। अम्ब संबोधन है, हे मातः, हे माताश्री, और आप अपने कटाक्षों के द्वारा, कटाक्षैः कटाक्षों के द्वारा झरिए। आकिंचन्यग्लपितम माम, अकिंचनता, साधनहीन मुझे, ऐसा मतलब है। आकिंचन्यम अनन्यगतित्वम, ये दोनों बहुत ज़रूरी है हमारे पास। अपने आप में महसूस करने वाला दो मुख्य गुण है। भगवान के पास जब शरणागति करते हैं तब हम अकिंचन हैं, हमारे पास कोई उपाय नहीं है, जिस उपाय के जरिए मैं मोक्षांत संपत्ति को आपके पास प्रार्थना करता हूँ, ऐसा हमारे पास कोई उपाय नहीं है जिसके जरिए मैं प्राप्त कर सकूं। ऐसी भावना से भगवान के पास हम आकिंचन्य भावना से प्रार्थना करनी चाहिए। आहा, मैं तो इतना बड़ा साधना अनुष्ठान किया हूँ और इसलिए मुझे ये कीजिए, ऐसी भावना हमें नहीं करना चाहिए। क्योंकि सामान्य व्यक्ति क्या करता है, दुकान में खरीदने जाता है तो वो जो बोलते हैं उतना दाम देकर उस चीज़ को खरीदता है। खरीदने वालों को एक अभिमान रहता है कि मैंने उसके सामने पैसा चुका दिया, जिसकी वजह से मुझे उसे वो मुझे मैंने प्राप्त किया, इतना चुका कर मैंने ये चीज़ ले लिया हूँ, ऐसा एक अभिमान रहता है। वैसा हम अगर मैंने सैकड़ों साल मेरी तपस्या किया है, सैकड़ों जन्म में तपस्या किया हूँ, जिसके लिए मुझे इस उपासना के फल के रूप से अपने आप की प्राप्ति मुझे करवा दो, ऐसे भगवान से प्रार्थना करेंगे तो अभिमान, अपना अभिमान, साधनता का अभिमान होगा, वो नहीं होना है, वही आकिंचन्य है। कितना सुंदर शब्द है, न किंचित न किंचनः अकिंचनः। किंचित है ऐसी भावना है तो वो किंचनः, न किंचित ऐसी भावना है तो अकिंचनः। तस्य भावः आकिंचन्यम, आकिंचन्य ग्लपितं माम, अर्थात उस आकिंचन्य भाव से ग्लपितम सूखा हुआ, अर्थात बहुत दुखी हुआ, दुखी हुआ व्यक्ति मैं हूं, ऐसी भावना से आकिंचन्य ग्लपितम माम। और कैसा है, गाढ़ तप्तम, बहुत ही इस संसार में तप्त हूं। तापत्रय विरचिते घर में तप्तम, गर्मी में अर्थात समर सीजन में जैसा तप्त होकर एक व्यक्ति छाया के सामने पहुंच जाता है, और साथ मरुस्थल में बहुत दूर तक प्रयाण करके मरुप्रांत में, अर्थात जहां पानी की उपलब्धि न हो, ऐसी जगह पे बहुत दूर तक चलने की वजह से उसको थकान हो, वहां एक पेड़ मिल जाए, वैसे मैं आ मैं आप आप रूपी छाया अर्थात भगवत रूपी छाया अर्थात लक्ष्मी जी रूपी छाया में आ पहुंचा हूं। घर में तापत्रय विरचिते, तापत्रय विरचिते, वहां तो एक संताप ही है, सूर्य रूपी ताप है, ऊपर नीचे आजू बाजू सब ताप, नीचे भी अगर पैर में चप्पल नहीं है तो और भी तकलीफ है, अर्थात पादुका नहीं है तो और कैसे चल पाएंगे। ऊपर से भी अगर वो भी व्यक्ति अगर सिर पे बाल भी ना हो तो कैसी हालत बनती होगी। ऐसी हालत में मैं हूं। घर में तापत्रय विरचिते, घर में आध्यात्मिक आधिदैविक आधिभौतिक तापों से विरचित, अर्थात जो गर्मी है उस गर्मी में गाढ़ तप्तम, बहुत ही अंदर तक तपा हुआ है, शरीर में अतप्त अतप्त जगह नहीं है, इसलिए संसार ताप है। उसमें गाढ़ तप्तम माम क्षणम, एक क्षण के लिए, अनघैः कटाक्षैः, निर्दुष्ट कटाक्षों से, आर्द्र येथाहा, अपने आंख का विषयीकरण कर लो, आर्द्र येथाहा अंगीकार कर लो, अर्थात अपनी दृष्टि का विषय बना लो मुझे। वो दृष्टि कैसी है उसके लिए एक एक विशेषण देखिए, कितना सुंदर विशेषण है। अनघ ही एक विशेषण हम देखें, क्योंकि लक्ष्मी जी की कटाक्ष में कभी दोष नहीं है। कभी सामान्य व्यक्ति किसी का किसी को रक्षण भी कर लेता हो तो मैंने रक्षण किया, मैंने रक्षण किया, ये तो ऐसी हालत में मेरे पास आया, आज तक रक्षण कर रहा हूँ, परंतु उसके पास कुछ भी आ, मेरे प्रति मैंने इतना काम किया तो भी उसको धन्य उसका अनुभव नहीं है, अर्थात उसकी अनुभूति नहीं है, थोड़ा सा भी कृतज्ञता नहीं रखता है, कृतज्ञ बन गया, ऐसे ऐसे बहुत सुनाते हैं। दुनिया में लौकिक लोगों से उपकार लेना वो भी एक संसार ताप है। किसी से उपकार स्वीकारना भी बहुत बहुत मुश्किल है।
ऐसे व्यक्ति कभी मिल जाते होंगे जो उपकार करने के बाद तुरंत भूल जाते हैं और ऐसे महत्व रखते हैं, अपने पास इतनी इतनी महत्ता का आरक्षण करते हैं, सुरक्षित रखते हैं। कभी भी ये हाथ से दिया हुआ चीज को और एक हाथ को भी जानकारी नहीं मिलती, इस प्रकार देते हैं। शायद और एक हाथ जान लग, जान लेगा तो भी वो और किसी से बता देगा, इसलिए हाथ को भी जाने नहीं, जानने, जानने तक नहीं देते हैं। इस प्रकार कहावत है तमिल भाषा में, एक हाथ से दिया हुआ दूसरा हाथ को भी नहीं मालूम होना चाहिए। परंतु भगवती लक्ष्मी जी ऐसे नहीं हैं, उनका कटाक्ष से सब लोग कृपा प्राप्त करते हैं। यस्याम यस्याम दिशि विहरते देवी दृष्टि त्वदीया तस्याम तस्याम अहमहमिकां तन्वते संपदोगाः। ऐसा जिस जिस दृष्टि से, दृष्टिकोण में लक्ष्मी जी का कटाक्ष गिरते हैं, उन उन दृष्टियों में खूब खूब संपत्तियां हो जाते हैं। ऐसा हम पिछले श्लोक में भी देखे हैं। ऐसे कटाक्ष निर् अनगै ही कटाक्ष ही, निर्दुष्ट कटाक्षों से। और जो पहले दो वाक्यों में, दो पाद में कहे हैं, वो विशेषण अत्यंत सुंदर है। सानुप्रास प्रकटित दयैः। अनुप्रास शब्द का मतलब है, अनेक अर्थ है इसमें, एक अर्थ है दोहराना, बार बार दोहराना। सानुप्रास प्रकटित दयैः, आओ भी कैसे है, बहुत संतोष के साथ लक्ष्मी माता जी अपने दया भरी दृष्टि से देखते हैं। सानुप्रासम अक्सर, ऐसा मतलब है अक्सर, सदा के लिए, बार बार। प्रकटित दया ही, दया जिन आंखों से प्रकटीकृत है ऐसे आंखों से, दया का प्रकटीकरण करने वाले आंखों से। सानुप्रा, अदु सानुप्रास का मतलब क्या है, वो भी बार बार प्रकटीकृत दया वाली आंखों से। बहुत सुंदर है, अनुभव करने लायक शब्द है। सानुप्रासम यथा तथा प्रकटिता प्रकटिता दया यैः कटाक्षैः तैः सानुप्रास प्रकटित दयैः। संस्कृत को जानने के लिए प्रयत्न करने वालों के लिए ये शब्द का यथाभूत अर्थ समझना बहुत जरूरी है। सांद्र वात्सल्य दिग्धैः, लक्ष्मी जी का जो वात्सल्य है वो वात्सल्य कैसा है कि कभी मिले कभी ना मिले, तड़पता रहे उसके लिए, ऐसा नहीं है। निबिड़ है, अर्थात कंटिन्यूअसली मिलने वाला है। इसे कहते हैं सांद्र वात्सल्य, वात्सल्य की वजह से ड्रेंच्ड, यानी भीगा, भीगी, भीगी भीगी आंख से। वो आंख किससे भीगी है? वात्सल्य की वजह से। सांद्र वात्सल्य दिग्धैः, बहुत सुंदर शब्द है। स्निग्धैः, स्नेह भरी कटाक्षों से। अमृतलहरी लब्ध सब्रह्मचर्यैः कटाक्षैः, अमृत का लहर हो, अमृत का एक दूसरे के पीछे आने वाला जो लहर हो, वीची हो, तरंग हो, उससे लब्ध सब्रह्मचर्य ही, अर्थात अमृत लहरी के साथ मैत्री पाई हुई हुई हो। अर्थात सब्रह्मचर्य का मतलब है मैत्री, क्योंकि सहपाठी लोग जो हैं एक दूसरे से जो मैत्री को बांटते हैं उसे सब्रह्मचर्य शब्द से कहते हैं। पादम सब्रह्मचारिभ्यः, वहां ब्रह्मचारी यानी साथ में पढ़ने वाले हैं, वो तो अक्सर फ्रेंड होते हैं, मित्र होते हैं। और ब्रह्म सब्रह्मचर्य ही शब्द यहाँ मैत्री भी ही, लब्ध मैत्री भी ही, कहां से प्राप्त हुआ वो मैत्री है कि अमृतलहरियों से प्राप्त मैत्री है, क्योंकि लक्ष्मी जी जहां से अवतीर्ण है क्षीराब्धि से, वहां जो जिसका लहर था, जिसका अमृतों का लहर था, अमृतमय लहर था, बीछी था, तरंग था, उसकी वजह से ये आंख में अमृतत्व आ गया हो, उससे लब्ध सब्रह्मचर्य ही, अर्थात उससे मैत्री किया हुआ है, इसलिए ये आंख भी अमृत से भरा हुआ है। इसलिए और दृष्टि भी, आप अपनी दृष्टि हमारे ऊपर लगाएंगे तो उसमें भी अमृत फल मिलेगा, मीठा मीठा फल मिलेगा, हम लोगों को बहुत ही आस्वादनीय रहेगा, ऐसा फल मिलेगा। ऐसे कटाक्षों से आर्द्रयेथाः, हमें अंगीकार कर लो, स्वीकार कर लो, ऐसी प्रार्थना, अत्यद्भुत प्रार्थना। सानुप्रास प्रकटितदयैः सांद्रवात्सल्य दिग्धैः अम्बस्निग्धैरमृतलहरी लब्ध सब्रह्मचर्यैः घर्मे तापत्रय विरचिते गाढतप्तं क्षणं माम् आकिञ्चिन्यग्लपितमनघैरार्द्रयेथाः।
आर्द्रयेथाः कटाक्षैः। बहुत सुंदर श्लोक है, आप लोगों के साथ मुझे भी मौका दिया गया है, मैं भी उसका आस्वादन किया हूँ। कवितार्किक सिंहाय कल्याण गुणशालिने श्रीमते वेंकटेशाय वेदांत गुरवे नमः। दास।